हेलो, गुद मॉर्ण दिया सुरेंट और कैसे हो चलो आज हम लोगों के चैप्टर नमबर फ्री को स्टार्ट करते हैं हम लोगों का चैप्टर नमबर जो त्री है वो है मानव प्रजनल आज का लेक्टर नमबर फाइब होगा हम लोगों का मानव प्रजनल में हम लोगों ने बत्रेंद टंतर मादा बत्रेंद को बढ़ चुके थे आज हम लोग बढ़ेने यूगमक जनन होता क्या है तो नाम है कि इसका यूगमक जनन यूगमक बनने की प्रिकिरिया यूगमक जनन मतलब बनने की प्रतिया यूगमक बनने की प्रतिया क्या कह लागी यूगमक जनन अब हम लोग जाने की यूगमक जनन कितने तरह के होते हैं तो यूगमक जनन दो तरह के होते हैं एक सुक्रानो जनन और दूसरा अंडानो जनन शुक्रानों जननों को हम लोग एस्परमेटोजनेसिस कहेंगे और अंडानों जननों को क्या कहेंगे उजनेसिस कहेंगे हम लोग ये भी जान भाए कि ये दो तरह के यूगमक है नर में शुक्रानों का निर्मान होता है अर्थात नर में गेमिक तो नर में एसपर मेटोल जैनेसिस होगा और मादा में क्या होगा उजैनेसिस की प्रिक्रिया होगी अर्फात अंदानों का निर्मान होगा अब क्या है सुक्रानु बनने की प्रिक्रिया क्या कहलाएगी सुक्रानु जनल आज हम लोगों का टॉपिक होगा गैमिटू जैनेसिस में फर्स्ट गैमिट का निर्मान क्या शुक्रानू जनल तो सुक्रानू जनल क्या है सुक्रानू बनने की प्रिक्रिया क्या कहलाएगी सुक्रानू जनल अब हम लोग देखें कि शुक्रानों बढ़ता कहा है तो हम लोगों नर्व प्रजनम तंद्र में पढ़ा था कि नर्व प्रजनम तंद्र में प्रात्मिक लेंगिक अंग के रूप में एक जोरा क्या पाया जाता है व्रिशन पाया जाता है इस व्रिशन जो है ये व्रिशन अ शुक्र जनन नलिका इसी शुक्र जनन नलिका के अंदर दो तरह की कोसिकाएं होती है एक एस्परमेटो गोनिया कोसिका और दूसरा सर्टोली कोसिका एस्परमेटो गोनिया कोसिका ही शुक्रानू का नर्मान करती है और सर्टोली कोशिका उसको कोशन परदान करने का काम करती है जिसको हम लोगोंने पिछले क्लास में पढ़ा था ठीक है क्या क्या हम लोगोंने पढ़ लिया है कि नर्वे एक जोरा बिर्शन पाया जाता है जो बिर्शन कितने कमपार्टमेंट में बटा होता है अड़ाई सोग अपार्टमेंट में जिसको हम लोग क्या कहते थे ब्रिसन पालिका उस ब्रिसन पालिका से किसी में एग, किसी में दो और किसी में तीन अती कुंडलित नलिका है मतलब बहुत जादा घुंडराला नलिका निकलती है जिस नलिका को हम लोगों ने क्या कहा था सुक्र जनन नलिका इसी सुक्र जनन नलिका के अंदर किसका निर्वान होता है सुक्रानों का निर्वान होता है तो आज हम लोग पूरी तरीके से इस सुक्रानों जनन के प्रिकिरिया के बारे में पढ़े गी हम लोगों ने क्या यह हो जिया हम लोगों का शुक्रानुद दनना लिकाई इस तरह से इस तरह से सिल थे यह जो सिल है इस सिल को हम लोगों ने क्या कहा था सर्टोली कोसिका सिल आगे जो जगा है इसमें किसका नर्मान होता है सपर्मेट्डो गोनिया सिल यह हम लोग जिसको कह लें नर्जर्म सिल अब हम लोग क्या देख रहे हैं यह एसपर्मेट गोनिया सिल आगे चल करके किस में बदल जाएगा शुक्रानु में बदल जाएगा और दो सुक्रजनर नविकार के बीचोबीच दिवारा साइब से एक विसेस परकार की कोसिका होती है जिसको हम लोग अंतरानी कोसिका या दूसरे नाम से भी इसको जानते हैं ली़िंग वोसिका के नाम से तो ये क्या करता है टेश्टो और अंड्रोजन हार्मोन का नर्मान करता है जो की इस प्रकलिया को पूरा करने का कंड्रोल करती है पूरा कर ने का खाम करती है तो चलो आज we should the score के बादे समझते हैं अब देख़ वह क्या देखेक है कि 2ь 30隻 और सना इस वहर मेप डू quest नंबर और शुत्र का नंबर है वो क्या होगा जोरा में होगा अर्थात 2N होगा इस कोशिका को हम लोग क्या करेंगे एस्परमेटो गोनियम सेल कोशिका या इसका दूसरा नाम आधी जनन कोशिका भी होता है आधी जनन कोशिका ये जो एस्परमेटो गोनियम सेल है वो एक तरह का Star सेल है कैसा सेलर है Star सेलर का क्या सत्र कोशिका क्या में वह ऐसी कोशिका जिसमें विभाजन की ऐलीमिटेड़ 기पी सीटी पाईचिस आती हो मतलब विभाजन कितना उब्भार होते रहेग का लेकिन कोशिका उसमें खत्म नहीं होगा कुंसा विभाजन तो समसुत्री विभाजन माइटोसिस डिवीजन तो यह जो एस्परमेटो गोनिया से लिए आदी जनन कोशिका है उसमें बारबान क्या होता है समसुत्री विभाजन तो पहला समसुत्री विभाजन हम लोग यहां करा देते हैं एक समसूत्री भादन से एक कोसिका से दो कोसिका का निर्मान हो जाता है। इस तरह से इसके अंदर बहुत सारे संसुत्री कोशिका विभादन होती बेर सारे कोशिकाओं का इधर निर्मान हो जाता है इसमें इसकी संशा बढ़ जाती है अब इसका भी जो प्रोमोसॉम नमबर है गुंशुत्र का संशा बढ़ता नहीं है क्योंकि हम लोगों में इस सेल के अंदर क्या तरवाया है संसुत्री कोशिका विभादन सं मतलब बराबर और सुत्र मतलब गुंशुत्र अब एक कोशिका से यहां जब दो कोशिका बनता है तो इस कोशिका पर क्या नाम हो जाता है प्राइमरी प्राथ्विक एस्परमेटोसाइड अब इस प्राइमरी एस्परमेटोसाइड के अंदर क्या होता है अर्जशुत्र भाजन शुरू हो जाता है कौशा भाजन अर्जशुत्री भाजन अब बहुत बच्चे को सेल साइकिन नहीं पता होगा तो मैं थोरा सा बता देती हूं कि अग्षुत्री विभाजन जो है वो दो चक्र में पूरा होता है क्या दो चक्र में थो एक कोशिका है टू इसमें वाल विभाजन हो गया स्वक्ष्ट एस्ट मतलब आगा सुट्र ढया हो जाता है और फिर जब दूसरा होता है मतun इसका फेस्थ पूरा होता है तो फिर से एक सट से दोस 216 होंता है अताकर सट में अरद सुत्री विभादन होने श् dépके में उस्वा न सटत्र का संख्या होता है वो न होता है इस अदनाreten पाप्पा के सल में होगा, उसका आधा हो जाता है परांसल के हाथ हो जाता है ट्रियर, बस अभी इतना ही समजना है, cell cycle को भी बिस्त्रिस से वह नहीं करवा सकते तो फिर इसी तरह से हम लोग लेखे हैं, जिक भाहल लोग इसमोग अज शुटरी भाचन कर वाते है तो यहाँ एंग कोषिखा से किन्य कोषिका ने बरत गए पहली बार में दू कोषिखा ए जिसमें गुलसुत्रु की शंक्षा आधी हो गई और फिर जब दूस्सारे सूत्र वहादर का दूसरा फ्ले में प्रत पुरा हो जाएगा तो फिर से दो और कोषिखा पर निर्मान हो जाता है जिसमें गुंसुत्र की शक्षा आधी हो जाती है अब इसका नाम क्या हो जाता है दूतियक शुक्रजनलकोसिका या दूतियक एसपरमेटोसाइड गूतियक एस्पर्मेटोस आई अब यह जो गूतियक एस्पर्मेटोस आई के देखने में कैसा लग रहा गोल गोल आलू की तरह जिसको हम लोग क्या करते हैं एस्पर्मेटोस आड़ेखने में गंदा सा लग रहा है तो जब एस्पर्मेटोस गोल गोल है पूछ लग जाएगा तब हम लोग इसको क्या तहेंगे शुक्रानू इस तरह से जब इसका आखार फ्रहा सा लंबा उताता है और इसमें पूछ लंग दाता है तब ये क्या कहलाता है शुक्राणों कहलाता है और एसपर मेटेरस से शुक्राणों बनने की परक्रियाश एसपर-Мियोजेनेसिस कहलाती है एस पर मियो जेनेसिस चलो हम लोग फिर से इसका एक बाद रिवीजन कर ले क्या तो सबसे पहले युगमक जनल होता क्या है जनल मतलब बनना उत्पन होना किसका उत्पन होना युगमक का उत्पन होना तो युगमक बनने की प्रेक्रिया क्या कहलाएगी युगमक जनल कहलाएगी युगमक जनल दो परकार ये होते हैं नर नर युगमक को बनाएगा और मादा मादा युगमक को बनाएगी नर्ड क्या बनाता है तो सुक्रानु बनाता है जिसको हम लोग क्या कहेंगे सुक्रानु जनल या एस्पर मेटोजनेसिस और माना क्या बनाती है अंडानु बनाती है जिसको हम लोग क्या कहेंगे अंडानु जनल या उजनेसिस अब अब हम लोग देखने हैं सुकरानु जनन को, ऐस्पर मेटोजनेसिस को इसी तरह से जननिमिन्स बनना, किसका बनना, तो ऐस्परमकाद बनना, मतलब सुकरान बनने की प्रिक्रियार च्या कहलाईगी शुक्रानु जनन्द खलाई थी हम लोगों नर्वर्जनन्द कंद्र में क्या पढ़ा था कि नर्व में एक जोरा टेस्टिस होता है जिसको हम लोग प्राज्मिक लेंगिक अंग के नाम से जानते हैं जो टोटल अरहाईशो कंपार्टमेंट में बड़ा होता है इस अरहाईश सम्स्त्री विभाजन की विभाजन कीषिक होती है यह कभी खतम नहीं हो सकता तो जब इसमें एक समसुत्री विभाजन होता है तो इसकी संख्या बढ़ती है हम लोग जानते हैं कि एक कोशिका में एक समसुत्री विभाजन से दो कोशिका का निर्मान होता है यह कि उसमें गुन्सुत्र की संख्या पेरेंस सिलके समान होते है अपने मातरी सिल के समाल होते हैं। ये बात आ गई समझों, क्या हो गया? ये जो आदी जिनल पोसिका था, या एस्परमेटोगोनिल कोसिका था, उसमें क्या हुआ? फ़स्ट समसुत्री विभाजन, जिससे कितने पोसिका में निर्मान हुआ? जो कोसिका था, लेकिन उसके कोई चेल्ज नहीं आए इसका भी गुन्सुक्र 2N तो इसका भी गुन्सुक्र क्या हो गया लेकिन इसका नाम अब क्या बदल गया और अब प्राक्मिक एस्पर्मेटोसाइट में अर्दसुत्री भाजन होता है झाल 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 पूरा झाल पूरा अर्शुत्री भाजन होता है तो इसका नाम क्या हो जाता है और सब्सक्राइब टर्म थांडिपय प्रोटाइब शोगने में भड्दा बोल गोल लगता है जाएब इसका थोरा सा सुन्दरता बढ़ना है क्योंकि अब तो दुम्हें राजा तैयार हो रहे हैं तो थोड़ा सा फुष्टों चाहिए मैंकम से पर तो क्या हो जाता है यह एसपर्मेक्र्स थोड़ा सा लंबा हो जाता है और इसमें पूछ लग जाता है ताकि वो तैयर करके फिमिल बॉडी तक पहुत सके त तो एसपर्म मेटिर्स से एसपर्म बनने की प्रक्रिया क्या तहलाएगी एसपर्मियो जेनेसिस तुम लोग एसकन सॉट मिलो एकार करनो प्लाम कर लो देखो सुप्रानो जिननन में कौन-कौन से स्टेप्स आते हैं तो सुप्रानो जिननन की जो प्रक्रिया है वह नर में 12 से 13 वर्स की अवस्था में स्टार्ट होती है जब प्यूबर्टी हिट करता है सुप्रानो जिननन की जो यह करिया होती है घर और होती है ओstudy-очь कि अदल होती है अधिकर ऊसी का रुसा है जसका नहीं अपनी शेल्थे और सर ओफर्माटो परिया सैल करते हैं इस चांशन में कि हैं तब इसका नाम बदल करके प्रांत्मिक X4 में दुप लग एं shares का वचिक और यह सब्सक्रिद पुरू होता है एक वे एक बनता है जब अर्द सुत्री बनता है जह वह शुवा होता है तो एक सरसे पोटल चार्ट सरका फोर्मेशन होता है जिसका गुंसुत्र की संख्या एन होती है और तब इसका नाम बदल करके एसपरमेटर्स हो जाता है एसपरमेटर्स देखने में आलू जैसा बोल बना सा होता है जब इसका थोरा सा बूड़ी बढ़ जाता है मतलब जब इसका एसपरमेटर्स देखने की परक्रिया एसपरमेटर्स को हम लोगों को ध्यान में रखना है क्या एसपरमेटर्स से इसपर्स बनने के बीच के स्केप जो हैं उस असपरप्र को हम लोग Craneus टेरियर किर डूट देरुल भार हम लोग फिर से इस को देखने क्या होकि नहीं का थी उस कि इसक पाया जाता है जिस सेल को हम लोग आदी जरल को सिका या एसपरमेटो गोनिया सेल में पहली बार समसुत्रि भाजन की कोस्त्रिया होगी जिससे एक सेबसेल सेपनान होगा और बुर्ण सुत्र की संक्षा उसमें तूएंडी दःजाएगी तो इसका नाम बदद करके जबसकित को हुगी और हम लोग जाते कि ऊत्तलोड का वहाजन दो पूरा होता है जो एक से प्रोटल चार से पर्मेशन होता है और तब इसका नाम बदल करके एसपरमेटर्स हो जाता है यह से बोलो अजीफा देखने में लगते हैं लेकिन हम लोगों का जो एसपर्म है ब्यूटिफुल है सुदर सा है अन्वोल क्रियेचर है तो जब इस एसप प्रोटला से लंबा हो जाता तो उत्वित पूच्त की सफ़ित तेम नामर्व जाता है तो सिकराण जाता है तो ऐस्प्रमेटर्स एसपर्म बनीवीशन की प्रोसेस कैना कर में पर मेङ़ेक लोगों डार कर लो तो तुम लोग नोट डाम कर लिये होगे चलो जादा से जादा अच्छे से पढ़ करते समझना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब